जय माता दी दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज हम आपके लिए बहुत ही सुंदर तुलसा माता की कहानी लेकर आए हैं। ये कहानी बहुत कम लोग जानते हैं, शायद आपने ये कहानी सुनी होगी या ना भी सुनी होगी। तो चलिए हम आपको पौराणिक कथा सुनाएंगे। आप सभी लोग हमारी कहानी को पूरा सुनिएगा, अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। कार्तिक महीने में सब औरतें तुलसी माता को सींचने जाती थी। सब तो सींच कर आती, लेकिन एक बूढ़ी माई आती और कहती, हे तुलसी माता, सत की दाता, मैं बिलड़ा सींचूं तेरा, तू कर निस्तारा मेरा। तुलसी माता अड़ुआ दे, लडुआ दे, पीताम्बर की धोती दे, मीठा मीठा गास दे, बैकुंठ का वास दे, चटके की चाल दे, पटके की मौत दे, चंदन की काठ दे, झालर की झनकार दे, साईं का राज दे, दाल भात का ज़मीन दे, ग्यारस की मौत दे, श्री कृष्ण का कांधा दे। ये बात सुनकर तुलसी माता सूखने लगी। भगवान ने पूछा, हे तुलसी, तुम क्यों सूख रही हो? तुम्हारे पास इतनी औरतें रोज आती हैं, तुम्हें मीठा भोग लगाती हैं, गीत गाती हैं। तुलसी माता ने कहा, एक बूढ़ी माई रोज आती है और इस तरह की बात कहकर चली जाती है। मैं सब बात तो पूरी कर दूंगी, पर कृष्ण का कंधा कहाँ से दूंगी? भगवान बोले, वह मरेगी तो कंधा मैं दे आऊँगा। कुछ समय पश्चात बूढ़ी माई का देहांत हो गया। सारे गांव वाले एकत्रित हो गए और बूढ़ी माई को ले जाने लगे, पर वह इतनी भारी हो गई कि किसी से भी नहीं उठी। सबने कहा, इतना पूजा पाठ करती थी, पाप नष्ट होने की माला फेरती थी, फिर भी इतनी भारी कैसे हो गई? बूढ़े ब्राह्मण के रूप में भगवान वहां आए और पूछा, ये भीड़ कैसी है? तब वहां खड़े लोग बोले कि ये बूढ़ी माई मर गई है, पापिन थी इसलिए भारी हो गई है, किसी से भी नहीं उठ रही है। भगवान ने कहा, मुझे इसके कान में एक बात कहने दो, शायद उठ जाए। भगवान ने बूढ़ी माई के पास जाकर कान में कहा, बूढ़ी माई, मन की निकाल ले, अड़ुआ ले, गड़ुआ ले, पीताम्बर की धोती ले, मीठा मीठा ग्रास ले, बैकुंठ का वास ले, चटक की चाल ले, चंदन की काठ ले, झालर की झनकार, भात दाल का ज़मीन ले और कृष्ण का कांधा भी ले। इतना सुनना था कि बुढ़िया हल्की सी हो गई। भगवान अपने कंधे पर ले गए और बुढ़िया को मुक्ति मिल गई। तुलसी माता जैसी मुक्ति बूढ़ी माई की की है, वैसे ही हमारी भी करना, और जैसे उसको कंधा मिला वैसे सभी को देना। बोलो तुलसा माता की जय।